नमश्कार, स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनन पर किचन में तवा रखोगे ऐसा बनी रहेगी लक्षमी की किरपा, कभी नहीं होगी धन की कमी वास्तु विज्ञान में तवे के कई उपाय बताए गई हैं इन उपायों के अजमाकर आप घर में देवी लक्षमी की किरपा बनाई रख सकते हैं इससे घर में बरकत बनी रहेगी और धन का अभाव कभी नहीं रहेगा तो आईए जानते हैं वास्तु से संबंदित तवे के उपाय तवे ने सिरप आपकी रोटी बनाने के काम आता है बलकि यह आपके घर में धन की बरकत भी लाने के काम करता है वास्तु विज्ञान में तवे से संबंदित कई उपाय बताए गई हैं तवे के अन्य उपाय को अजमा कर आप धन समर्धी और घर में उन्नती ला सकते हैं आईए अजमाय तवे के उपाय तवे को लेकर मानी जाती है ये बाते घर की हर चीज का संबंद वास्तु से होता है हर चीज से जूड़ी एक अच्छी और बुरी बाते होती है वास्तु के हिसाब से अच्छी बाते पोजिटिव एनर्जी पैदा करती है और वही बुरी बातों से नेगिटिव एनर्जी उत्पन होती है आज हम बात करने जा रहे हैं किचन की एक एहम वस्तु के बारे में कि वास्तु के अनुसार उसका रख रखाव कैसे करना चाहिए यह वस्तु है तवा तवे को लेकर कई परकार की माननेताई परचलित है आईए जानते हैं इसके सही रख रखाव से जुड़ी कुछ महतव पूरण बाते नमबर एक भूल कर भी नै करे ये काम अक्सर देखने में आता है कि कुछ लोग तुरंत रोटी सेकने के बाद गरम तवे को गंदे बरतनों में धुलने के लिए रख देते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो इस आदत को छोड़ दीजिए क्योंकि गरम तवे पर पानी छिड़कना अच्छा नहीं माना जाता है यह अशुब माना जाता है घर में बड़े बुजुर्ग ऐसा करने से मना करते हैं गरम तवे पर पानी छिड़कना एक अपशगुन के तोर पर देखा जाता है गरम तवे पर पानी डालने पर जो चन की अवाज होती है उससे नेगेटिव एनरजी घर में आती है वही यह भी माना जाता है कि जब घर में किसी की मिर्थ्यू हो जाती है तो उसकी तेरवी के दिन भी गरम तवे पर पानी छिड़का जाता है इसलिए सामानने दिनों में ऐसा करना अशु माना जाता है इसके साथ यह भी माननता है कि गरम तवे पर पानी डालने से मुसलधार बारिस होती है और ऐसी बारिस में तभाई होने का अंदेशा होता है इस कारण घर के बुजुर्ग ऐसा करने से मना करते हैं नमबर दो जोच्सी में तवे का संबन राहु से माना जाता है इसलिए इसकी साफ सफाई का विसेस तोर पर ध्यान रखना जरूरी होता है हमेशा तवे को साबुन के साथ साफ पानी से धोकर रखना चाहिए वही इस बात का भी ध्यान रखे की तवा ऐसे स्थान पर रखा होना चाहिए की जहां से यह बारी लोगों को नजर ने आए नमबर तीन ऐसे तवा रखना सही नहीं तवे को सदेव ही लिटा कर रखना चाहिए ऐसा माना जाता है की तवे को खड़ा करके रखने से घर में लड़ाई होती है इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रखे की तवे को कभी भी गैस पर खाली नहीं छोड़ना चाहिए कुछ लोगों की आदत होती है की रोटी सेकने के बाद खाली तवा गैस टोक पर यूँ ही छोड़ देते हैं ऐसा यदि आप भी करते हैं तो इस आदत को अभी से छोड़ देजिए नमबर तीन धन की हानी होती है ऐसा करने से अगर आप रोटी बनाने के बाद तवे को खाली और गंदा छोड़ देते हैं तो यह बहुत ही खराब बात है इसका उप्योग करने के बाद इसको अच्छे से साफ कर लेना चाहिए वरना यह आपके घर में कंगाली का कारण बन सकता है नमबर च्यार तवे पर नमक छिड़कना वास्तु में घर की नेगिटिव को खतम करने के लिए एक उपाई बताया गया है तवे पर रोटी सेकना सुरू करने से पहले थोड़ा सा नमक छिड़क दे कहते हैं कि ऐसा करने से आपके घर में कभी रुपे पैसे की या फिर खाने की कमी नहीं होती वही इस बात का वेज्ञानिक महतव यह है कि ऐसा करने से तवे की सारे किटानू मर जाते हैं और रोटीया खाने वाला कोई भी बिमार नहीं पड़ता आशा करती हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी और यदि आप भी लक्ष्मी माता के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में जै लक्ष्मी माता लिखना ने भूले हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद